हेलो फ्रेंड्स, मैं रीता अपने यूट्यूब चैनल आर creativity में आपका स्वागत करते हैं। आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स पोहे की नमकीन। पोहे की नमकीन को बनाने के लिए हमें चाहिए दो चम्मच धनिया या धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ। जीरा और सौंफ को धीमी आंच पे भून लेते हैं फ्रेंड्स। अगर खड़ी धनिया है आप तो उसे भी भून लीजिए, पिसी है तो उस, उसको भूनने की ज़रूरत नहीं है, उसको लास्ट में ही हम बनाएँ, भूनेंगे। इन सबको फ्रेंड्स हम भून के ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में डाल के स्वाद अनुसार नमक, काला नमक, चाट मसाला मिला के पीस लेते हैं फ्रेंड्स, पीस। और फिर हम तलते हैं जो भी हम नमकीन बना रहे हैं पोहे की, उसको। पोहे की नमकीन बनाने में फ्रेंड्स हमने आधा किलो poha, आधी कटोरी चने चने की दाल या चना भुना हुआ है फ्रेंड्स, चाहे चने की दाल हो या चना, कुछ भी आप ले सकते हैं। एक कटोरी मूंगफली, आपको जैसा पसंद हो आप इसमें कम और ज़्यादा कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। और मूंगफली को फ्रेंड्स एकदम स्लो आंच में तलना है और मूंगफली और चने को, पोहे को फ्रेंड्स हमको तेज़ आंच में फ्राई करना है जिससे वो तेल को कम सोखे और खूब बढ़िया से खिला खिला poha हमारा तल के तैयार हो। आप देखेंगे फ्रेंड्स जब आप तलेंगे ना तो एक मुट्ठी डालेंगे और वो दो मुट्ठी से ज़्यादा तैयार हो जाता है poha. इस तरीके से तलने से आधा किलो पोहे में फ्रेंड्स खूब ढेर सारी नमकीन बन के तैयार होती है। इस नमकीन को बना के आप खाएंगे फ्रेंड्स तो हम कहते हैं कि आप बाहर की नमकीन खाना नहीं पसंद करेंगे और बहुत टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। घर की बनी चीज़ें नुकसान भी नहीं करती, तो बहुत अच्छे से थोड़े से तेल में ये बन जाती है। देख रहे हैं कि इस तरीके से poha एकदम खिला खिला निकल रहा है। इसमें डालने के लिए फ्रेंड्स आप जो चिप्स होता है ना आलू का बना के रखते हैं, उसको भी फ्राई करके डाल सकते हैं। मक्के की जो पपड़ी आती है उसे भी आप डाल सकते हैं। बूंदी मिला दीजिए, बना लीजिए या मार्केट से ले लीजिए सेव या कोई भी नमकीन आपको जो पसंद हो उसे डाल सकते हैं। Poha तलने के बाद फ्रेंड्स देख रहे हैं कितने बढ़िया से एकदम खिला खिला poha निकल रहा है। हाँ, अगर आप वाइट रखना चाहते हैं जैसे मार्केट वाली दिखती ना, तो इसमें हल्दी या काश्मीरी लाल मिर्च का प्रयोग ना करिए और एकदम वैसे ही सादी नमकीन हमारी बन के तैयार हो जाते हैं। हाँ, अगर कलर लाना चाहते हैं तो उसमें हल्दी और थोड़ा सा काश्मीरी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो फ्रेंड्स उसे भी आप हल्का सा फ्राई करके डाल सकते हैं। इस सबको तलने के बाद फ्रेंड्स हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल बचा लेंगे और उसी में हरी मिर्च इतना तलेंगे फ्रेंड्स कि उसका पानी सूख जाए बस, और उसी में लाल मिर्च डाल के धनिया पाउडर था हमारा कच्चा था ना फ्रेंड्स वो, और हल्दी, थोड़ी सी हल्दी इसमें भी डाले हैं। डाल के हल्का सा उसी गरम तेल में डाल के भून के कढ़ाई में छोड़ देंगे फ्रेंड्स, तो मसाला अपने आप से खूब अच्छे से पक जाएगा। इसे बहुत ज़्यादा भूनने या पकाने की ज़रूरत नहीं है। बड़ी कढ़ाई में फ्रेंड्स हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, हल्की सी हल्दी डालेंगे फ्रेंड्स। उसमें जितना हमने poha, मूंगफली, चना जो भी हमने तल के रखा उन सबको डाल के मिक्स कर देंगे। इसको मिक्स करते समय फ्रेंड्स इसी में हम मसाले को भी मिक्स करेंगे, जो चिप्स या सेव है, जो भी सामान हम इसमें मिलाना चाहते हैं फ्रेंड्स उसको डालेंगे। आप इसी में ड्राई फ्रूट्स भी डाल दीजिए और सारे सबको एक अच्छे से खूब बढ़िया से मिला लीजिए, एक सार कर लीजिए। बस हमारी नमकीन तैयार है। आप ट्राई करिएगा, खा के बताइएगा आपको कैसी लगी। बहुत टेस्टी लगती है। बनाने के बाद फ्रेंड्स इसको ढक के रखिएगा किसी पेपर वगैरह से और किसी चीज़ से मत ढकिएगा, ठंडा होने तक। फिर उसके बाद किसी भी कंटेनर में आप रख सकते हैं। बस नमकीन हमारी तैयार है। देख रहे हैं फ्रेंड्स कितनी अच्छी नमकीन बनके तैयार है। जैसे दिखने में लग रही है ना, इससे टेस्टी खाने में लगती है। आप बनाइएगा और ट्राई करिए। हमारी वीडियो आपको कैसे लगी, अगर पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें, नए हो तो सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। बेल आइकन पे हिट करें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you friends.